आज का जो हमारा वीडियो है वो ऑस्मोसिस से रिलेटेड है। ऑस्मोसिस जिसे कि परासरण भी कहा जाता है, पादपों में होने वाली अधिकांश क्रियाएं विसरण या परासरण विधि द्वारा पूर्ण होती हैं। परासरण जो कि एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जो कि आपके प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन में भी आता है और प्रैक्टिकल का भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है, जिसे पोटैटो ऑस्मोस्कोप द्वारा किया जाता है। पोटैटो ऑस्मोस्कोप में हम अंतःपरासरण एवं बाह्य परासरण का अध्ययन करते हैं। ये एक बहुत ही वेल नोन एक्सपेरिमेंट है जो लगभग हर विद्यार्थी का देखा हुआ या पढ़ा हुआ होता है। तो आज हम इसे शुरू करते हैं। इसके बारे में कई चर्चाएं हम करेंगे। ऑस्मोसिस आप यहाँ पर जो देख रहे हैं, कई बार हम थ्योरी पढ़ के प्रैक्टिकल को समझते हैं। हम यहाँ पर आज प्रैक्टिकल को पहले करके थ्योरी को समझने की कोशिश करेंगे। आप इस डायग्राम में देखिएगा, इस डायग्राम में ये एक जो वेल बना रखा है, ये कंप्लीट फॉर्म में एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के रूप में कार्य करता है। यदि हम इसमें इसे एक पेट्री प्लेट में रख दें जिसमें वाटर फिलअप है और अंदर की तरफ जो भरा हुआ है वो शुगर सिरप है, तो यहाँ पर कुछ समय पश्चात जो इसकी स्टेजेस होंगी वो क्या होंगी। कुछ समय पश्चात हम देखते हैं कि यहाँ पर इस शुगर का तल बढ़ने लगता है, जो कि इस डायग्राम में स्टेज टू में हमें नज़र आ रहा है। वो कहाँ से हुआ? इस जल का अंदर की ओर परासरण हुआ। किसके थ्रू हुआ? इस झिल्ली, इस आलू की वेल द्वारा, जिसे हम सेमी परमेबल अर्धपारगम्य झिल्ली के रूप में देख रहे हैं। दूसरी ओर यदि हम देखते हैं तो दूसरा जो डायग्राम हमारा है वो रिप्रेजेंट करता है कि हमने बाहर की तरफ तो शुगर सॉल्यूशन भरा है और अंदर की तरफ वाटर भरा है। यहाँ पर पिन हेड हमने लगा दिया है और आलू का जो छिला हुआ टुकड़ा है, जो एक वेल बनाया है हमने, कुएं जैसी संरचना बनाई है, वो आप भी यहाँ पर एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के रूप में कार्य कर रही है। इसे बनाने के पश्चात कुछ समय बाद हम देखते हैं कि पोटैटो वेल में भरा हुआ है जल का स्तर आप देखेंगे, ये पिन लगी हुई है, यहाँ पर ये है, टच है, जबकि ये यहाँ पर डाउन लेवल डाउन हो चुकी है। तो यहाँ से इस जल का बाहर की ओर गमन बाह्य परासरण कहलाता है, थ्रू सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, जो कि पोटैटो वेल ये कार्य कर रही है। अर्थात यहाँ पर इस डायग्राम में इस अंतःपरासरण झिल्ली के माध्यम से जल के स्तर का बढ़ना शुगर सिरप में, क्योंकि यहाँ पर इसकी जल की सांद्रता कम है, जल की सांद्रता कम है और यहाँ बाहर की ओर जल की सांद्रता अधिक है, तो यहाँ से अर्धपारगम्य झिल्ली के माध्यम से इस शुगर सिरप की ओर यानी अल्पपरासारी विलयन की ओर गमन हुआ। गमन होने के परिणाम स्वरूप यहाँ पर जल का स्तर बढ़ा। दूसरी ओर यदि हम इस डायग्राम में देखते हैं तो यहाँ वाटर वेल में जल का स्तर अधिक है, जबकि बाहर क्या भरा हुआ है, शुगर सॉल्यूशन। तो इस अर्धपारगम्य झिल्ली से जल के अणुओं का उस ओर जाना जहाँ पर जल के अणुओं की सांद्रता कम है, अर्थात पेट्री प्लेट में बाहर की ओर शुगर सिरप या शुगर सॉल्यूशन की ओर आना बाह्य परासरण कहलाता है। तो ये पोटैटो ऑस्मोस्कोप है जिसके द्वारा हम अंतः या बाह्य परासरण को अध्ययन करेंगे। इसके पश्चात हम देखते हैं यहाँ पर ये परासरण की जो खोज है वो सर्वप्रथम एबे नोलेट द्वारा की गई, जबकि इसका विस्तृत अध्ययन ट्रोबे द्वारा किया गया। याद रखिएगा, परासरण की खोज सर्वप्रथम एबे नोलेट द्वारा की गई, जबकि इसका वर्णन ट्रोबे द्वारा किया गया। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं what is exosmosis and what is endosmosis. तो firstly we describe exosmosis. Exosmosis को हम यहाँ पर देख रहे हैं। एक्सोस्मोसिस हम किशमिश के द्वारा भी समझ सकते हैं। जब अंगूर, जो फूले हुए अंगूर हैं, उन अंगूर को, ग्रेप्स को यदि शुगर सिरप में रखा जाता है तो शुगर सिरप क्योंकि उच्च सांद्रता वाला विलयन है और जो किशमिश है उसमें वो निम्न सांद्रता वाला विलयन है, तो वहाँ से जल का गमन बाहर की ओर होता है। यानी कि किशमिश से आप देखिएगा ये एरो शो कर रही हैं, इन किशमिश से जल का गमन बाहर की ओर होता है और वो किशमिश श्रिंक हो जाते हैं, श्रिंक हो जाते हैं, बिल्कुल सिकुड़ जाते हैं। तो ये अवस्था कहलाती है आपकी एक्सोऑस्मोसिस या बाह्य परासरण। अर्थात डेफिनेशन फॉर्म में अगर यदि हम देखें तो परासरण के अंतर्गत जब कोशिकाओं से जल बाहर निकलता है, अर्थात जल का या विलायक का उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गमन एक्सोऑस्मोसिस कहलाता है। परासरण दाब विभव यहाँ पर कहता है, यदि किसी विलयन को अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा विलायक से पृथक कर दिया जाए तो किसी दाब द्वारा विलायक के कणों को विलयन में प्रवेश होने से रोका जाए तो यह दाब परासरण दाब कहलाता है। अर्थात यदि हम यहाँ पर इस डायग्राम से देखें, सॉल्वेंट जो कि वाटर है उसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम है, जबकि सॉल्यूशन में यदि हम बात करें, सॉल्यूशन की यदि हम बात करें तो इस सॉल्यूशन में साल्ट मिला हुआ है। इस साल्ट के कारण इसका ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाता है। तो इस डायग्राम को भली भांति समझिएगा बेटा, बहुत ही जबर अच्छा डायग्राम है। हम यहाँ पर देखें जल के अणुओं का विरोध कौन करेंगे यहाँ पर, साल्ट यानी लवण, जो कि सॉल्यूशन में उपस्थित है। तो ये इन जल के अणुओं के गमन का अर्धपारगम्य झिल्ली के माध्यम से गमन होने पर इनका विरोध करेंगे और ये दाब ही यहाँ पर जो है परासरण दाब करता है। जो विरोध हो रहा है विलय, विलयन में उपस्थित विलय के अणुओं द्वारा विलायक के गमन का जो विरोध हो रहा है वो विरोध कहलाता है परासरण दाब। तो यहाँ पर इस डायग्राम को आप थोड़ा अच्छे से देखिएगा। सॉल्यूट की मात्रा अधिक होगी तो ऑस्मोटिक प्रेशर उतना ही अधिक होगा। समझिएगा इस बात को, शुद्ध जल का ऑस्मोटिक प्रेशर जीरो या शून्य या सर्वाधिक कम होता है, जबकि यदि उसी जल में यदि हम चीनी या नमक मिला दें तो उसमें लवण यानी सॉल्यूट की मात्रा बढ़ने लगती है और उस सॉल्यूट की मात्रा बढ़ने के कारण उस विलयन का ऑस्मोटिक प्रेशर हाई हो जाता है। If solute high then osmotic pressure is also high. Next हम लेते हैं इसी का देखिएगा, जब दो विभिन्न सांद्रता वाले विलयन को, डेफिनेशन ले रहे हैं हम इसकी बहुत ही सिंपल फॉर्म में, जब दो विभिन्न सांद्रता वाले विलयन को अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा पृथक किया जाए तो अर्धपारगम्य झिल्ली से विलायक का उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गमन परासरण कहलाता है। लीजिएगा इसे एक बार, जब दो विभिन्न सांद्रता वाले विलयनों को अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा पृथक किया जाए तो अर्धपारगम्य झिल्ली से विलायक का उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गमन। याद रखिएगा यहाँ पर एक लाइन, विलायक मैं जल की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, जबकि आपने जो विसरण पढ़ा था वहाँ पर कोई भी हो सकता है, जल, द्रव या गैस। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ विलायक की, जी हाँ जल की। तो उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गमन अर्धपारगम्य झिल्ली में से होकर गुजरना क्या कहलाता है, परासरण। तो यहाँ पर एक बात आपकी हो गई, परासरण में अर्धपारगम्य झिल्ली आएगी, उच्च सांद्रता, जी हाँ उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता वाले विलायक के गमन को। विलायक यहाँ पर जल है, जल जो शुद्ध फॉर्म में होगा तो उसकी सांद्रता, विलायक की सांद्रता उसमें हाई रहेगी, परंतु उसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम रहेगा। जबकि किसी विलयन में यदि कोई विलायक मिला दिया जाता है, जल में कोई विलायक मिला दिया जाता है, तो अब वो हो गया विलयन, और विलयन बनने पर उसका ऑस्मोटिक प्रेशर तो बढ़ जाता है, परंतु जल के अणु यानी विलायक की सांद्रता उसमें कम हो जाती है। अर्थात हम यहाँ पर देखें, अर्धपारगम्य झिल्ली के विलायक जल का गुजरना परासरण कहलाता है। यहाँ पर ये डायग्राम मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसे समझिएगा। यहाँ पर हम सॉल्यूशन वन और सॉल्यूशन टू, तो सॉल्यूशन वन और सॉल्यूशन टू का जो अर्थ है वह यहाँ पर आपको भली प्रकार से परिचित हुए हैं आप इससे। सॉल्यूशन वन में सॉल्वेंट यानी विलायक की मात्रा सर्वाधिक है तो इसकी कंसंट्रेशन हाई है, और जबकि सॉल्यूट बहुत ही कम है। जबकि सॉल्यूशन टू की यदि बात करें तो सॉल्वेंट में इसकी कंसंट्रेशन यानी विलायक की कंसंट्रेशन कम है, जबकि सॉल्यूट की मात्रा हाई है। ओके, तो यहाँ पर दो प्रकार के सॉल्यूशन हो गए, इसी को हम अति परासारी अल्प परासारी विलयन के रूप में जानते हैं। परासरण के मापन हेतु पेफर का ओस्मोमीटर उपयोग में लिया जाता है।
और परासरण की क्रिया को दो भागों में बांटते हैं, जिसे हम क्रमशः बाह्य परासरण एवं अंतः परासरण कहते हैं। बाह्य परासरण व अंतः परासरण के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट इस टॉपिक को हम लेते हैं, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिएगा यहाँ पर ये मोमेंट ऑफ वाटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, समझिएगा। सॉल्वेंट सॉल्यूशन, सॉल्वेंट में क्या है, सिर्फ वाटर मॉलिक्यूल्स, जबकि सॉल्यूशन में शुगर या साल्ट उपस्थित हो सकता है विथ वाटर। तो यहाँ पर इसकी कंसंट्रेशन यानी सॉल्वेंट जल के अणुओं की सांद्रता अधिक होगी इसमें, जबकि इसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम होगा। और उसी दूसरी तरफ यहाँ पर शुगर प्लस वाटर होने पर ये सॉल्यूशन बन गया, तो इसकी कंसंट्रेशन जल के अणुओं की कंसंट्रेशन कम, जबकि उसका ऑस्मोटिक प्रेशर हाई होगा। अर्थात यहाँ पर जल के अणुओं का जो गमन होगा वो गमन सॉल्वेंट से सॉल्यूशन की ओर होगा। जब विलायक का गमन उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता और निम्न ओपी से उच्च ओपी की ओर होता है, यानी विलायक का, समझिएगा बेटा बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत कंफ्यूजिंग है, आप जब बाद में इसे समझना चाहोगे तो समझ में भी नहीं आएगा। मैं फिर से यहाँ पर बार बार आपका कंसंट्रेशन दिलाना चाह रहा हूँ। देखिएगा जो जल है उस जल का कंसंट्रेशन यानी वाटर मॉलिक्यूल उसमें ज़्यादा होते हैं, तो उसका कंसंट्रेशन विलायक के अणुओं की कंसंट्रेशन तो उसमें ज़्यादा है, परंतु उसका ऑस्मोटिक प्रेशर जो है वो कम होगा। दूसरी ओर जो सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन में सॉल्यूट मिला हुआ है, अतः उसका ऑस्मोटिक प्रेशर अधिक होगा। तो यहाँ पर जल का जो गमन है, जल का जो गमन है वो प्योर वाटर से हाइपर हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में और हाइपोटोनिक से हाइपरटोनिक सॉल्यूशन की ओर अग्रसर होगा। ओके, क्योंकि प्योर वाटर में सॉल्वेंट की मात्रा ज़्यादा है, हाइपोटोनिक में अपेक्षाकृत सॉल्वेंट की मात्रा यानी जल के अणुओं की मात्रा कम है और अति परासारी विलयन में सर्वाधिक कम है, तो जल का गमन इस रूप में यहाँ पर होगा। ओके, शुद्ध जल का परासरण दाब शून्य होता है, ये बहुत ही वैल्यूएबल लाइन है जो आपको याद रखनी है और मैं आपको अभी बता भी चुका हूँ। परासरण दाब शून्य होता है तो विलायक निम्न परासरण दाब से उच्च परासरण दाब की ओर गमन करता है। आ, ये लाइन मैंने लास्ट टाइम भी आपको जब इकोलॉजी पढ़ा रहा था उस समय बताया था, हाइड्रोफाइट्स का ऑस्मोटिक प्रेशर कम होता है, जिसके परिणाम स्वरूप वो कुम्हाल जाते हैं, जल से बाहर निकालते हैं वो मुरझा जाते हैं। जबकि जो जीरोफाइट्स होते हैं और जो हेलोफाइट्स होते हैं उनका ऑस्मोटिक प्रेशर सर्वाधिक होता है। इनमें भी हेलोफाइट्स में क्योंकि वो लवणीय जल में पाए जाते हैं तो उनका सर्वाधिक होता है। कारण यही है कि वो कई दिनों तक जल की उपस्थिति अनुपस्थिति में भी कुम्हालते नहीं हैं। परासरण को प्रभावित करने वाले कारकों की यदि हम बात करें तो यहाँ पर तापमान और सांद्रता। तापमान बढ़ने पर ऑस्मोटिक प्रेशर भी बढ़ जाता है। सांद्रता, विलयन में विलायक की सांद्रता बढ़ाने पर परासरण की क्रिया भी बढ़ती है। यानी विलायक यानी जल के अणुओं की संख्या जितनी ज़्यादा होगी सांद्र परासरण भी उतनी ही तीव्र गति से होगा। परासरण के महत्व को यहाँ पर हम देख लेते हैं। परासरण के कई महत्व हैं। वीडियो लेक्चर की वजह से मैं इन्हें ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव वे में नहीं पढ़ा सकता, बट फिर भी हम यहाँ पर देखते हैं। मूल रोम द्वारा मृदा से जल के अवशोषण का कार्य परासरण द्वारा होता है। यानी मूल रोम में मृदा में का ऑस्मोटिक प्रेशर कम होता है, जबकि मूल रोम का ऑस्मोटिक प्रेशर ज़्यादा होता है, तो जिसके परिणाम स्वरूप मृदा के कणों से जल का गमन मूल रोमों की ओर होता है। एक कोशिका से दूसरी कोशिका में जल का गमन भी परासरण क्रिया द्वारा ही होता है, जो कि आप सक्रिय और निष्क्रिय अवशोषण में समझ सकते हो। ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ने से टीपी बढ़ता है। जब ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ता है तो उसके परिणाम स्वरूप टर्गर प्रेशर यानी स्फीति दाब बढ़ता है। जो मेम्ब्रेन होती है सेल वाल, उनके ऊपर प्रेशर बढ़ता है, जिसके परिणाम स्वरूप कोशिकाएं स्वेलअप हो जाती हैं, फूल जाती हैं। ओके, ये पादप के विभिन्न भागों में सहायता प्रदान करता है, विभिन्न क्रियाओं में सहायता करता है। रंध्रों का खुलना व बंद होना भी परासरण की क्रिया के पर निर्भर होता है। विभिन्न खाद्य पदार्थ, मांस, मछली को संरक्षित रखने हेतु हम जानते हैं नमक का प्रयोग होता है, लवण का उपयोग किया जाता है। आप आपके अचार व मुरब्बे वगैरह जो होते हैं वो शुगर सिरप में होते हैं, या अचार जो है वो खट्टे होते हैं, वो सिरका या नमक उनमें डाला जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप उस विलयन की सांद्रता बढ़ जाती है, ऑस्मोटिक प्रेशर उसका बढ़ जाता है एवं वो विभिन्न बैक्टीरिया वगैरह से प्रिजर्व रहते हैं और उन्हें लंबे समय तक संरक्षित रखा जाता है। खरपतवार को नष्ट करने के लिए हम जानते हैं कई हैं, कई पादप नष्ट करने हैं तो उसके चारों तरफ नमक डाल दीजिए। नमक डालने से उसका ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाएगा, वो जल का गमन उसमें नहीं हो पाएगा और जल का गमन जब पादप में नहीं हो पाएगा तो वो पादप सूख करके नष्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अचार और मुरब्बा का मैंने आपको बता ही दिया। ओके, होपफुली ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। इसे आप एक बार ध्यान से देखिएगा। Thank you.